Hello friends, this is Himanshu from DEV ADVISORY। और आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर मेरे जो टॉप फाइव squeeze के सेटअप्स है उसको डिस्कस करेंगे। और ये squeeze का सेटअप जो है वो बहुत ही ब्यूटीफुल सेटअप है, because आपको कहाँ पर एंट्री लेनी है वो तो सजेस्ट करता ही है, so that you can catch the explosive move. But इसकी ब्यूटी ये है कि कहाँ पर आपको स्टॉक या तो इंडेक्स को अवॉइड करना है वो भी सजेस्ट करता है। फॉर एग्जांपल देखें कि यहाँ पर जब nifty में squeeze थी उस टाइम पे मैंने आपको अपडेट दिया था कि यहाँ पर squeeze है, ये अपसाइड फायर होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। और आप देखिए कि यहाँ से जो सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास से जो squeeze फायर हुई थी वो यहाँ पर एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास ये मार्केट गया था उस टाइम पे। और फिर यहाँ पर भी हमने डिस्कस किया था जब ये थ्री ए टी आर का मूव आ गया था, ये जो रेड डॉट देख रहे हो this is three A T R move from this twenty E M A line. So यहाँ पर थ्री ए टी आर का मूव ऑलरेडी आ गया था। उस टाइम पे मैंने सजेस्ट किया था आपको कि अभी मार्केट को चेज मत करो, मार्केट थोड़ा एक्सटेंडेड लग रहा है, यहाँ से एक टाइम करेक्शन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और आप देखिए कि यहाँ से फिर जो करेक्शन आया था that was two thousand point का करेक्शन हमें nifty में देखने को मिला था। सिमिलरली अभी रिसेंटली ही यूट्यूब वीडियो में मैंने आपको बताया था कि nifty आईटी इंडेक्स है उसमें squeeze है यहाँ पर, वो हमने डिस्कस किया था। थ्री डे के हिसाब से भी यहाँ पर squeeze थी एंड डेली के हिसाब से भी काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन था। आप देखोगे यहाँ पर and all the M As were positively align, that means technical strength was very strong. So IT stock मैंने आपको बताया था कि अब इसको शॉर्ट मत करना आईटी, और जब मार्केट थोड़ा स्टेबिलाईज हो जाएंगे तो आईटी स्टॉक्स ही हैं जो मार्केट को लीड कर सकते हैं। अभी मोस्ट रिसेंट वीडियो ही है आई थिंक, उसमें मैंने आपको अपडेट दिया था। और आईटी स्टॉक्स में हमने बहुत अच्छा काम किया, इन्फी, विप्रो, ये सब में, then Zensar technology, ये सब स्टॉक्स में हमने काम करके बहुत ही अच्छा मूव कैप्चर किया। फिर शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम में भी कुछ squeeze थी, फॉर एग्जांपल एल टी टी एस मैंने आपको बताया था, एल टी आई में भी हमने काम किया था। सो द पॉइंट इज़ कि आईटी इंडेक्स में जब बीच में squeeze था तब मैंने बताया था, बट अब क्या है कि मोस्ट ऑफ द पोजीशन मैंने आईटी में बुक कर लिए। वाई? बिकॉज यहाँ पर देखिए कि ये जो ट्वेंटी एम ए लाइन है यहाँ से ऑलरेडी यहाँ पर थ्री ए टी आर का मूव हमें देखने को मिला है। दैट मीन्स कि अभी आईटी इंडेक्स को या तो आईटी स्टॉक्स को चेज करने का कोई पॉइंट नहीं है, लेट it consolidate या तो retrace around this previous breakout zone या तो ट्वेंटी एम ए के आसपास आने दो, then we can start adding. फिर वहाँ पर कुछ प्राइस एक्शन देख के ऐड करना है तो कर सकते हैं, बट एज ऑफ नाउ अभी आईटी स्टॉक्स को यहाँ पर चेज करना एडवाइजेबल नहीं है। That is the point. So अब हम यहाँ पर मेरे जो कुछ squeeze के स्ट्रक्चर है वो डिस्कस करते हैं। सो, पहला जो स्टॉक है that is Torrent Pharma.
टोरेंट फार्मा को हम यहाँ पर देखें तो आप देखिए कि all the M S are positively align. ये जो ग्रीन बैकग्राउंड है that means कि ये, ये जो मूविंग एवरेजेस है they are stake positively और टेक्निकल स्ट्रेंथ इससे हमें पता चलता है कि बहुत ही स्ट्रांग है। और squeeze के हिसाब से हम देखें यहाँ पर रेड डॉट्स है, that means mid compression squeeze है। प्राइस यहाँ पर हम देखें तो प्राइस जो है कंटिन्यूसली यहाँ पर 20 EMA को होल्ड करने का ट्राई कर रहा है। So this is a very good signal. और यहाँ पर इसको हम थ्री डे करके भी देखें तो थ्री डे के हिसाब से भी आप देखो कि यहाँ पर प्राइस ने कंटिन्यूस 20 EMA line पर ही सपोर्ट लिया है। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पिवोट पॉइंट है अराउंड three zero five, sorry, three two five zero के आसपास। अगर उसको ये क्रॉस करेगा तो एक अच्छा मोमेंटम हो सकता है यहाँ पर। या तो इसको हम थोड़ा रिट्रेसमेंट में भी अगर थोड़ा यहाँ पर 3150 के आसपास थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट भी आता है तो उस टाइम पे भी ऐड करने का ट्राई कर सकते हैं। बट ये जो स्टॉक है उसकी टेक्निकल स्ट्रेंथ भी स्ट्रांग है और squeeze के हिसाब से भी थोड़ा स्ट्रांग लग रहा है, तो इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो। फिर जो दूसरा स्टॉक है that is Welspun India. Welspun India का स्ट्रक्चर भी मुझे काफ़ी यहाँ पर ठीक ही लग रहा है, because आप देखिए कि टेक्निकल स्ट्रेंथ यहाँ पर देखोगे that is excellent, that means all the M S are positively align. यहाँ पर हाई कॉम्प्रेशन squeeze थी, now it has turn into mid compression squeeze. यहाँ पर थोड़ा डेविएट ऑलरेडी हो चुका है। So rather chasing this stock we should wait. ये मैंने लाइन मार्क करके रखा है यहाँ पर। अगर 145, 143 की रेंज में अगर थोड़ा रिट्रेसमेंट में लेने को मिलता है तो उसको हम ऐड करने का प्लान कर सकते हैं और फिर वापस ये जो स्विंगा है उसको ब्रेक करेगा, then we can further scale up the position. तो ये एक स्टॉक है, as per squeeze this stock is looking good. तो इस तरह से आप कुछ प्लान करके उसको ट्रेड करने का ट्राई कर सकते हो। फिर एक जो स्ट्रक्चर मैंने आज आपको बताया था टीडी पावर सिस्टम, ये मैंने Twitter पे भी पोस्ट किया था और जो Telegram चैनल है उस पर भी मैंने वो Twitter का लिंक पोस्ट किया था। जब ये स्टॉक 418 के आसपास चल रहा था, ये लास्ट वीक ही हमने प्रीमियम एनालिसिस में कवर किया था। उसका रीज़न यही था कि यहाँ पे देखिए हाई कॉम्प्रेशन squeeze थी, टेक्निकल स्ट्रेंथ वाज एक्सलेंट, तो यहाँ पर ब्रेकआउट का वेट करते तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो थोड़ा स्क्रू अप हो सकता था। सो हमने ये स्टॉक 400 के आसपास ही ऐड कर लिया था in anticipation of this breakout. So my point is कि sometimes you have to anticipate a breakout. फिर ब्रेकआउट का वेट करेंगे तो फिर क्या होता है कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है वो स्क्रू अप हो जाता है। तो यहाँ पर जब टेक्निकल स्ट्रेंथ थोड़ा स्ट्रांग होता है तो ब्रेकआउट आएगा ऐसा एंटिसिपेट करके हम ग्रेजुअली पोजीशन बिल्डअप करना स्टार्ट कर सकते हैं। और देखिए कि एज एंटिसिपेटेड यहाँ पर एक स्ट्रांग डायरेक्शनल मूव हमें देखने को मिला। 400 के आसपास मेरे जो प्रीमियम क्लाइंट्स हैं उनको मैंने सजेस्ट किया था, आपको भी मैंने Telegram चैनल पर बताया था। इवन Telegram चैनल पर मैंने आपको हैग एंड जो ग्रेफाइट का जो मोमेंटम है उसके बारे में भी बताया था कि आज intraday में काफ़ी स्ट्रांग मोमेंटम हो सकता है। और इनफैक्ट हैग का जो स्ट्रक्चर था वो हमने intraday में ट्रेड करने का ट्राई किया था। प्रीमियम क्लाइंट्स को हमने अपडेट दिया था अराउंड 1672 और उसके बाद स्टॉक में करीब करीब दो सौ रुपये का मूव देखने को मिला है। तो Telegram चैनल ज्वाइन करना है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। फिर बीबी एक्सपर्ट वाला ग्रुप है, वहाँ पर भी हम कई सारे intraday कॉल्स पोस्ट करते रहते हैं। फॉर एग्जांपल आज इंडसइंड बैंक का भी कॉल हमने दिया था, उस पर Telegram चैनल पर भी दिया था एंड वो जो बीबी एक्सपर्ट वाला ग्रुप है उसमें मैंने सिप्ला का ट्रेड सेटअप मैंने डिस्कस किया था। तो ये सब चीज़ें डिस्कस करते रहते हैं। तो जो ग्रुप और Telegram चैनल जो है उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आपको ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हो। फिर जो मेरा तीसरा squeeze का एक अच्छा स्ट्रक्चर जो मुझे लग रहा है that is Sundaram fastener. Sundaram fastener में भी देखिए यहाँ पर all the M As are positively align, that means technical strength is very strong. और यहाँ पर देखिए हाई कॉम्प्रेशन squeeze है और 20 EMA के आसपास ही back and forth, that means कि there are lot of chops around 20 EMA। और अब क्या है कि this stock is looking ready to break this range. यहाँ पर हम उसको थ्री डे करके भी देखें तो थ्री डे के हिसाब से भी आप देखें कि जो डाउन साइड मोमेंट था, मोमेंटम जो था, it has slow down and price is back above 20 EMA। तो यहाँ पर क्या है कि अब ये, ये एक इंपॉर्टेंट पिवोट है यहाँ पर 915 के आसपास। अगर 915 को क्रॉस करेगा, इतने तक वेट करेंगे तो फिर क्या है कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो थोड़ा स्क्रू अप हो सकता है। सो यहाँ पर टेक्निकल स्ट्रेंथ जिस हिसाब से स्ट्रांग है और प्राइस यहाँ पर 20 EMA को होल्ड कर रही है, तो अब क्या है कि हम धीरे धीरे एट EMA या तो 20 EMA के आसपास इसको ग्रेजुअली ऐड करना स्टार्ट कर सकते हैं इन एंटिसिपेशन कि यहाँ से एक अच्छा ब्रेकआउट आ सकता है। तो ये स्टॉक भी टेक्निकली काफ़ी स्ट्रांग लग रहा है squeeze के हिसाब से, तो आप उसको अपनी वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो। फिर जो दूसरा स्टॉक है that is N H. Narayana Hrudayalaya मैंने बीच में I think आपके साथ डिस्कस किया हुआ था। फिर और ये जो स्ट्रक्चर है मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत इंप्रूव हो ही रहा है। यहाँ पर प्राइस आप देखो कि एट एंड ट्वेंटी EMA को कंटिन्यूसली यहाँ पर होल्ड कर रहा है। स्टॉक 52 वीक हाई की रेंज में ही ट्रेड कर रहा है। आज थोड़ा वॉल्यूम का हमें एक्सपांसन भी देखने को मिला है और उसको हम थ्री डे करके भी देखें तो थ्री डे के हिसाब से देखें कि ये जो squeeze है ग्रेजुअली यहाँ पर फायर होने का ही ट्राई कर रही है। यहाँ पर जो मोमेंटम स्लो डाउन हुआ था बीच में, अब यहाँ पर लाइट ब्लू बार है, that means कि वापस जो मोमेंटम है वो एस्टेब्लिश हुआ है यहाँ पर। और डेली के हिसाब से हम देखें momentum indicator is already above zero, so might भी यहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम होने की पॉसिबिलिटीज लग रही है। तो ये एक स्टॉक है जो आप अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो। फिर जो दूसरा स्टॉक है जो मुझे squeeze के हिसाब से ठीक लग रहा है that is Asahi India glass. ये स्टॉक का स्ट्रक्चर भी काफ़ी स्ट्रांग है because यहाँ पर देखिए हाई कॉम्प्रेशन squeeze थी, अब ये मिड कंप्रेशन में कन्वर्ट हुई है और all the M S are positively align. और यहाँ पर ये जो स्टॉक है जो पैटर्न बना रहा है वो पैटर्न मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है। यहाँ पर आप देखोगे this is a triangle sort of pattern. यहाँ पर एक ट्रायंगल सॉर्ट ऑफ पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। ये जो रेंज है इट इज़ कॉन्ट्रैक्टिंग, ये रेंज में कंसोलिडेट हो रहा है। यहाँ से एक ब्रेकआउट दिया था ऊपर, ये जो स्ट्रॉन्ग डायरेक्शनल मूव उसने दिया था यहाँ से, एंड उसके बाद ये जो रेंज है इसी में कंसोलिडेट हो रहा है और ये रेंज थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे नैरो होती जा रही है। और जब भी यहाँ से एक ब्रेकआउट करेगा तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हो सकता है। तो ये भी स्टॉक मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहा है, तो आप उसको अपनी वॉच लिस्ट में लगाकर रख सकते हो। सो आई होप फ्रेंड्स कि ये सब चीज़ें जो मैंने आपके साथ डिस्कस की है, it might help in your trading. Thank you.